जरिय थाना चेत्र के चोथाई कुली उर्दू स्कूल के समीप रहने वाला आनंद कुमार नामक एक युवग बीते सनिवार को लगभग 11 बजे से लापता हो गया वह घंटों बीत जाने के बाद जब आनंद कुमार घर नहीं आया तो परिजनों ने चिंता जताना सुरू कर दिया जिसके बाद घर के सभी महले दोस्तों में रिस्तेदारों में खोजबिन की लेकिन कहीं पता नहीं चला जिसके बाद परिजनों ने रविवार को जर्या थाना में इसके लिखित सिकायद दी है तीन दीन बीच जाने के बाद किसी प्रकार की कोई खोज ख़बर नहीं होने से परिवारों में चिंता सताने लगी है वहीं मेडिया से बात करते हुए मंगलवार को परिजनों का कहना है कि तीन दिनों से लापता है लेकिन अभी तक कोई ख़बर नहीं हुई है इसके साथ ही उन्होंने कहा कि जर्या थाना गए थे लेकिन थाना के द्वारा बार बार यह बोला जा रहा है कि खोजबिन किया जा रहा महीं परिजनों ने प्लिस प्रसासन से जल्द से जल्द आनन्द कुमार की खोजबिन करने की मांग की है कुछ पता चला कुछ पता नहीं चला चानवीन ततुरत होने दू घंटा के बात हम लोग पूरा खुजना शुरू कर दिए आप लगा क्या करते थे करता था लेकिन इधर थोड़ा दस दिन से बैठा हुआ था क्यों काम मिलता था मतरा संदुकान में कर रहा था काम अच्छा ज stellt बंढ़ thorough कायarte की अफ़िक था तथा क्या समल सबसे कोई ने बोल रहा कि हमको कुछ बोलने बोला जो सबसंसे इसका आप अभी गये हम लोग पुलीस के द्वारा क्या कुछ अभी तक हुआ है अभी तहम को कुछ पता नहीं चला फिर भी हम लोग कल गया है तो बोले कि अभी इनकोडी हम लोग कर रहे हैं अब तो पता नहीं है अभी एक मैना से कुछ काम ने कर रहे हैं तो अभी एक मैना से कुछ काम ने कर रहे हैं अभी तक लेकिन कोई पता ने चला है को पता नहीं चला है अब कंव सनी वारे गारा मुझे सुभा से अच्छा इसका थाना में दिया करते हैं मां करते कि मेरा भाई जल से जल घहराँ ही जाए क्या नाम वो आपका मेरा कास कुमर्साव मेरा चुटा भाई का अनन कुमर्साव